Hello friends, welcome again to quick concept maths. This is Neha and friends हम कर रहे हैं chemistry की series for HPTET exam. Friends previous video में हमने डिस्कस किए थे कुछ important compounds, their chemical names and their common names. अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो देखें। साथ ही हमने उसमें कुछ दो क्वेश्चंस आपको दिए थे जिनके आंसर आपको करने थे, तो वो क्वेश्चंस हैं। इस वीडियो से हमने दिया था आपको मार्स गैस। मार्स गैस का फॉर्मूला आपको बताना था, तो वो क्या होता है सी एच फोर, और इसे क्या कहते हैं, मीथेन कहते हैं। ये होमवर्क था। और सेकंड क्वेश्चन दिया था फ्रेंड्स मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसका फॉर्मूला है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड M G O H two, ये इसका आंसर है। तो जिन्होंने राइट आंसर दिया है इस वीडियो में सबसे पहले कमेंट किया है, उनका नाम है दीक्षा जायसवाल। मैंने कहा था जो फर्स्ट आंसर रिप्लाई करेंगे उनका नेम मैं अनाउंस करूंगी, तो दीक्षा जायसवाल ने सबसे पहले आंसर किया है। Congratulations to you. Now let's begin with our today's video. तो फ्रेंड्स आज फिर हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो है ORES. देखिए ओर क्या है, क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आते हैं, आपको नाम दिया रहता है और बताना होता है ये किसकी ओर है, या इस मेटल, कोई मेटल दिया रहेगा, ठीक है, और उसकी ओर कौन सी है वो हमें बताना रहता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं और होता क्या है, सबसे पहले वो समझेंगे और उससे आसपास की जितने टर्म्स हैं वो जरा सा उनको एक बार क्विक रिकैप करेंगे। So first what is ore. देखिए ओर क्या होती है, जब भी कोई मेटल, जब भी कोई मेटल अर्थ से निकाला जाता है तो जो मेटल अर्थ से निकाले जाते हैं वो प्योर फॉर्म में नहीं होते हैं, यानी कि वो किसी न किसी के साथ मिक्स हुए रहते हैं, मतलब उनमें गंदगी गंदगी मिक्स होती है। आप एग्जाम्पल लीजिए, मिट्टी में से जब हम आलू जैसे कि पोटैटो उगाते हैं तो उसके साथ आपने देखा होगा बहुत सारी मिट्टी साथ में आती है बाहर से, ठीक है, उसे हम क्या करते हैं आसानी से धो के और छील के फिर उनको पका लेते हैं। लेकिन मेटल के साथ या जो हमारे एलिमेंट्स हैं उनके साथ ऐसा नहीं होता, ठीक है। उनमें क्या होता है, जो मेटल निकालने का प्रोसेस होता है, यानी कि जब जमीन में हम खुदाई करते हैं वहां से हमने एलिमेंट्स निकाले, अब वो एलिमेंट क्या होते हैं कि इम्प्योर फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो जिस फॉर्म में वो है, ठीक है, जो उसका नाम है, जिस फॉर्म से हमें वो एलिमेंट मिल रहा है उसी को क्या कहेंगे, उसकी ओर कहेंगे। तो डेफिनेशन देखिए, those mineral from which metals can be extracted conveniently and profitably are called ores. ऐसे मिनरल्स, ठीक है, ऐसे मिनरल जिनमें से क्या करें हम मेटल्स को या मेटल्स को क्या करें आसानी से, कन्वीनियंटली का मतलब बड़ी आसानी से और फायदेमंद तरीके से निकाल सकें, उन्हें क्या कहते हैं, उसकी ओर कहते हैं, ठीक है। अब ऐसा तो है नहीं, देखिए फ्रेंड्स, कोई चट्टान है आप उसको तोड़ रहे हैं कि हाँ जी इसके अंदर कोई हीरे जवाहरात निकलेंगे या कुछ इसके अंदर कोई डायमंड है, ठीक है, और तोड़ा और कुछ ना निकले, तो ऐसा नहीं होता है। वो ओर, ओर का मतलब हो गया यहाँ पे ऐसा कुछ पीस है जिसमें हमें मालूम है इसके अंदर क्या है, हमें बड़ी आसानी से क्या मिलेगा और फायदेमंद तरीके से, मतलब ऐसा एलिमेंट मिलेगा जिससे हमें बेनिफिट भी होगा और आसानी से भी मिल जाएगा, वो क्या कहलाती है, ओर कहलाती है। ठीक है, अब देखिए गैंग्यू इसी से रिलेटेड टर्म है। गैंग्यू का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए आपने एक पीस कुछ टुकड़ा सा निकला अर्थ से, उसमें क्या था, कोई मेटल है, एल्यूमिनियम है, जिंक है। अब उसके साथ बहुत सारी इम्प्योरिटीज हैं, धूल मिट्टी कंकड़, ठीक है, या और भी मेटल उसके साथ रिएक्ट करके कोई कंपाउंड बना हो सकता है, ठीक है, इस तरीके का कुछ भी वो हो सकता है। अब हमने क्या करना है, उसमें से जिंक बाहर निकालना है मान लीजिए, ठीक है, तो जो बच गया सारा वो क्या हुआ, अनवांटेड है, अन इम्प्योरिटीज है वो, तो उन्हीं को क्या कहते हैं, गैंग्यू कहते हैं। The unwanted impurities like sand, rock rock materials, earthy particles etcetera present in an ore are called gangue. अगर सिंपल भाषा में समझें, मैंने पोटैटो का एग्जाम्पल लिया था, तो जो उसमें मिट्टी वगैरह जुड़ी हुई है और जो पोटैटो है, पोटैटो हमारा मेटल का काम करेगा और जो उसमें मिट्टी, एक्स्ट्रा पार्टिकल्स, धूल मिट्टी जो जुड़े हों वो सारे क्या हैं, गैंग्यू हैं। आप ऐसे याद रख सकते हैं। अच्छा, अब एक टर्म और आती है मेटलर्जी। मेटलर्जी क्या है, है बहुत वाइड टर्म है ये, ठीक है, मतलब बहुत वाइड टर्म है, इसमें काफी सारे प्रोसेस आ जाते हैं, लेकिन अगर मोटा मोटा समझें कि मेटलर्जी है क्या, अगर आपको आ जाए कहीं पे ये टर्म तो ध्यान रखना मेटलर्जी क्या है। मेटलर्जी मतलब मेटल्स निकालने का जो प्रोसेस है उसे क्या कहते हैं, मेटलर्जी कहते हैं। कहाँ से निकालेंगे मेटल, ओर से, ठीक है, ORES से मेटल निकालने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, extracting metals from their ores is called metallurgy, ठीक है, मेटलर्जी। नाउ कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं फ्रेंड्स जो हमें क्या मिलते हैं, प्योर फॉर्म में मिलते हैं, मेटल, नॉन मेटल और कुछ सेमी मेटल्स। ये मैंने दो तीन एग्जाम्पल लिख रखे हैं यहाँ पे। देखिए मेटल्स कौन कौन से हैं, गोल्ड एंड प्लेटिनम। ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं करते, लीस्ट रिएक्टिव हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, प्योर फॉर्म में मिलते हैं, मतलब जब ये निकाले जाते हैं तो ये वैसे ही प्योर फॉर्म में मिलेंगे, उनकी इन्होंने किसी के साथ रिएक्शन नहीं की होगी। Carbon and sulphur non metals हैं जो कि प्योर फॉर्म में मिलते हैं, यानी कि प्योर फॉर्म को हम नेटिव एलिमेंट्स भी कहते हैं, नेटिव एलिमेंट्स। हाँ, अब देखिए कार्बन और सल्फर हो, ये प्योर फॉर्म में है, लेकिन इनके क्या हो सकते हैं, एलॉयज हो सकते हैं, ठीक है। वैसे ही सेमी मेटल है सिलिकॉन, ये भी क्या है, एक नेटिव एलिमेंट है, पर अगेन कुछ ऐसे और भी हैं जो क्या होंगे, प्योर हैं, but they can found in forms of alloy. अब एलॉय खुद में एक टॉपिक है जिसको हम कभी और डिस्कस करेंगे। अब देखिए आगे, तो हमने देखा ore, gangue, metallurgy and native ores या नेटिव एलिमेंट्स, ठीक है, इतना समझ आ गया यहाँ तक। अब देखिए ORES के टाइप्स, यानी कि और किस किस तरह की हो सकती हैं, तो इनको मेनली फोर कैटेगरीज में फ्रेंड्स हमने डिवाइड किया है। कौन सी, carbonate ore, sulphide ore, halide ore and oxides ore, ठीक है, halide, oxide, sulphide and carbonate ores, याद रखिएगा। अब देखिए इनके एग्जाम्पल्स बहुत फास्ट करवा रही हूं ताकि आप शॉर्ट वीडियो में ज्यादा कंटेंट ले सकें, मतलब ज्यादा आपको इसमें मैं ये मटेरियल प्रोवाइड कर सकूं। कार्बोनेट ORES क्या हैं? देखो कार्बोनेट ओर यानी कि जो किसके साथ रिएक्शन करवा कर रही कर रखी है, CO3 के साथ इन्होंने कंपाउंड बनाया हुआ है, ठीक है। देखिए फर्स्ट इसमें है कैलामाइन। क्या नाम दिया है? कार्बोनेट ओर का एक एग्जाम्पल है कैलामाइन। अब क्वेश्चन आ सकता है calamine is an example of sulphide ore, halide ore, oxide ore या कार्बोनेट ओर। तो भाई कैलामाइन किसका एग्जाम्पल है? कार्बोनेट ओर का। अच्छा, दूसरा कार्बोनेट सॉरी जो कैलामाइन है वो किसका ओर है, कौन से एलिमेंट का ओर है, कौन से मेटल का ओर है? तो कौन सा मेटल है वो? जिंक। जिंक का जो ओर है उसे क्या कहते हैं? कैलामाइन कहते हैं। और फॉर्मूला क्या है? जिंक CO3, क्योंकि कार्बोनेट है तो zinc carbonate, ZnCO3 zinc carbonate. अगला देखिए सिडेराइट। सिडेराइट किसका ओर है फ्रेंड्स? आयरन का। किसका ओर है? आयरन का। किस तरह का ओर है? कार्बोनेट ओर है, ठीक है। Siderite is a type of carbonate ore and ये है किसका ओर, यानी कि ऐसे समझो जो सिडेराइट है उसको तोड़ेंगे मरोड़ेंगे तो उसमें से हमें क्या चीज मिलेगी? आयरन मिलेगा, ठीक है। तो सिडेराइट जब भी जमीन में से निकलेगा वो किसके लिए निकाला जाएगा? आयरन के लिए। भाई उसमें से हमें क्या मिल रहा है? आयरन मिल रहा है। आयरन के और भी ORES हैं, और सेपरेट वीडियो बनाएंगे एक जिसमें हम एलिमेंट्स की अलग अलग मेटल नॉन मेटल इनकी ORES के बारे में पढ़ेंगे। आज हम समझ रहे हैं और कुछ जो मेन टाइप्स हैं उनको डिटेल में देख रहे हैं। तो देखिए आयरन का जो फॉर्मूला है आयरन की ओर का, सिडेराइट का, वो क्या है? FeCO3, ठीक है, FeCO3। अब देखिए नेक्स्ट लाइमस्टोन। तो लाइमस्टोन हमने पहले ही पढ़ा हुआ है, क्या कहते हैं इसे? कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। तो लाइमस्टोन जो है ये किसका ओर हो गया भाई? कैल्शियम का। किसका ओर है? कैल्शियम का। ओर का मतलब फिर ध्यान रखिए, ओर का क्या मतलब है? मतलब कैल्शियम हमें कहां से मिलता है? लाइमस्टोन में से क्या मिल रहा है हमें? कैल्शियम मिलता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट देखिए सल्फाइड ORES. कौन सी ORES? सल्फाइड ओर, यानी कि क्या इसमें एक मेन रहने वाला है? सल्फाइड, सल्फर है ना, सल्फाइड से सल्फर। देखिए नाम देखो पहले, जिंक ब्लेंडे। जिंक ब्लेंडे किसका है ये? जिंक ब्लेंड को कह लो आप। जिंक ब्लेंड जो है इसमें से हमें, ये एक ओर है, क्या है ये ओर? जिंक ब्लेंड में से हमें क्या मिलता है? जिंक, ठीक है। और फॉर्मूला क्या हो गया? जिंक ZnS, यानी कि जिंक सल्फाइड। नेक्स्ट देखिए कॉपर ग्लैंस, ये ग्लैंस है GLANC, copper glance. Copper glance में से क्या मिल रहा है? कॉपर। फॉर्मूला क्या है? Cu2S। नेक्स्ट गैलिना या जैलिना, अब जैसे इसको रीड करें तो गैलिना देखिए किसका ओर है? लेड का। यानी कि क्वेश्चन आ जाए कि गैलिना में से हमें कौन सा मेटल मिलता है या कौन सा एलिमेंट हमें वहां से मिलता है, तो कौन सा मिलता है भाई? लेड मिलता है, ठीक है। कौन सा मिलता है? लेड मिलता है।
गैलिना का फॉर्मूला क्या है? P B S. P B किसका ये सिंबल है? लेड का, तो P B S, lead sulphide. Next देखिए मरकरी। मरकरी का देखो कौन सा और है? सिनेबार। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में आ रखा है, तो इसको स्टार मार्क कर लो। Cinnabar, cinnabar is an ore of mercury, ठीक है। सिनेबार किसका ओर है? मरकरी का। फॉर्मूला क्या है? H G S, silver sulphide, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सारे एग्जाम्पल किसके थे? सल्फाइड ओर के एग्जाम्पल थे। अब नेक्स्ट देखिए हेलाइड ORES. कौन से ORES? Halide ORES. Halide ore में देखो क्या है, पहला नाम है, ओर का नाम सुनिए, रॉक सॉल्ट। ओर का नाम क्या है? Rock salt. अब रॉक सॉल्ट से देखो हमें क्या मिलता है, रॉक सॉल्ट से क्या मिल रहा है हमें? सोडियम। रॉक सॉल्ट से क्या मिलता है? सोडियम। और फॉर्मूला क्या है? N A C L. Next देखो फ्लोरोस्पर, ठीक है, क्या है? फ्लोरस्पर। इसमें से हमें क्या मिल रहा है? फ्लोरीन मिल रहा है। क्या मिल रहा है? फ्लोरीन। क्या फॉर्मूला है इसका? सी ए एफ टू। हालांकि इसमें देखो दोनों जो है ना, दोनों काम करेंगे। अगर पूछे कैल्शियम का तो ये कैल्शियम के लिए भी हो जाएगी और ये फ्लोरीन के लिए भी, ठीक है। तो देखो फ्लोरोस्पर किसका हो गया? फ्ल-, अ, फ्लोरीन के लिए यहाँ पर। तो हेलाइड, हेलाइड और का मतलब क्या था? जिसमें हेलोजन आ रहे हो। अब हेलोजन क्या होता है भाई? हेलोजन क्या होते हैं? जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन, ठीक है। ये सारे एलिमेंट क्या है? अ, हेलोजन ग्रुप में आते हैं। अच्छा, आप मुझे बताएंगे कि हेलोजन्स जो हैं, यहाँ पे अलग सा क्वेश्चन आ गया, हेलोजन किस ग्रुप को कहते हैं? ठीक है, कौन से ग्रुप को हेलोजन ग्रुप कहा जाता है? ठीक है फ्रेंड्स, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, please comment its answer, comment करना आप इसका आंसर क्या आएगा। अब देखिए सिल्वर, सिल्वर के कहां से हमें मिलता है? हॉर्न सिल्वर। हॉर्न सिल्वर से, हॉर्न सिल्वर क्या है? एक और है, इसमें से क्या मिलता है हमें? सिल्वर मिलता है। फॉर्मूला क्या है? ए जी सी एल, ठीक है, सिल्वर क्लोराइड। नेक्स्ट टाइप देखिए एंड लास्ट, ऑक्साइड ORES. क्या है? Oxide ORES. ऑक्साइड ओर कौन कौन से हैं? देखो फ्रेंड, बॉक्साइट, पहला देखो bauxite, boxing, bauxite star mark करो, इंपॉर्टेंट है। बॉक्साइट किसका ओर है? एल्यूमिनियम का। बॉक्साइट किसका ओर है? एल्यूमिनियम का। या उल्टा क्वेश्चन पूछें, एल्यूमिनियम हमें इनमें से किस ओर से मिलता है? Which of the, from which of the following ores aluminium is extracted? ऐसे क्वेश्चन भी तो आ सकता है, है ना। तो देखिए क्या है, हो जाएगा यहाँ पर, मान लो यही चार ऑप्शन में हो, ठीक है, क्या? Bauxite, cuprite, haematite and cassiterite. तो इनमें से किस में से भाई हमें एल्यूमिनियम मिलता है? बॉक्साइट से हमें एल्यूमिनियम मिलता है। अच्छा, formula A L two O three dot two H two O.
नेक्स्ट देखिए क्यूप्राइट्स। क्यूप्राइट्स यानी कि इससे हमें क्या मिलता है? कॉपर। क्यूप्राइट से क्या मिल रहा है? कॉपर। तो जो क्यूप्राइट है ये किसका और हुआ? कौन से एलिमेंट का, कौन से मेटल का? कॉपर का। ठीक है, फॉर्मूला सी यू टू ओ। अगला देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट आयरन। आयरन का जो ओर है, अगेन स्टार मार्क करिए, इंपॉर्टेंट है, हेमेटाइट। हेमेटाइट से हमें क्या मिलता है? आयरन। तो हेमेटाइट किसका ओर हुआ भाई? आयरन का एक ओर है हेमेटाइट। क्या फॉर्मूला है? F E two O three. Next tin. Tin का फॉर्मूला देखो, टिन हमें किससे मिल रहा है? कैसिटेराइट से, और फॉर्मूला क्या है? S N O two, S N O two. तो साथ साथ आई होप आपने लर्न किया होगा, समझा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।